आप सभी ने वर्तवान परिस्तिती की जो गंभीरता है उसका आकलन करते हुए कई महत्वपुण बिंदू आज सामने रखे हैं और कई जरूरी सुझाव भी दिये हैं और बहुत स्वाभाविक था कि जहां पर मुर्त्युदर जादा है जहां पर करोना का स्प्रेड तेज हो रहा है उन राज्यों सगात विशेस रुप से चर्चा की गई है लेकिन बाकी राज्यों के पास भी काफी अच्छे सुझाव हो सकते हैं तो मैं अगर करूंगा कि ऐसे कोई पॉजिटिव सुझाव जो जरूरी है आपको लगता है वो मेरे तक पहुंचाईए ताकि कोई कोई राणदिती बनाने में वो उपकारक होंगे अभी यहां जो प्रेजिजन भारत सरकार की तरफ से स्वास्ता सचीव की तरफ से प्रेजेंटेशन रखा गया उससे भी स्पर्स्ट है कि एक बार फिर चोनवती पुर्ण स्थिती बन रही है कुछ राज्यों में स्थिती ज्यादा चिंता जनक है ऐसे में गवर्नन्स सिस्टिम में सुधार यह बहुत आवश्चक है यह मैं समझ सकता हूं कि साल भरकी इस लड़ाय के कारण दवस्ता में भी ठकान आ सकती हैं डीलापन भी आ सकता है लेकिन यह दो तिन सप्ता और अगर हम टाइट करें और अदग गवर्नर्स को बढ़ार मजबूत करें इस पर हमने बल देना चाहिए सात्यों आज की समिक्षा में कुछ बाते हमारे सामने स्पर्ष्ट हैं और उन पर हमें विशेज ध्यान देने की ज़रूत है पहला देश फर्स्ट वेव के समय की पिक को क्रॉस कर चुका है और इस बार के ग्रोथ रेट में पहले से भी ज़्यादा तेज है दूसरा महराष्टर, छत्रिशगर, पंजाब, मत्वदेश, गुजराद समेथ कई राज्य फर्स्ट वेव की पिक को भी क्रॉस कर चुके है कुछ और राज्य भी इस वर्तेजी से बढ़ रहे हैं मैं समझता हूँ कि हम सब के लिए इस चिंता का विशय है सीरियस कंसन है और तीसरा इस बार लोग पहले की अपिक्षा बहुत अधिक कैज्यल हो गए है अधिकतर राज्यों में प्रशासन भी सुस्त नजर आ रहा है ऐसे मैं करोना के केसिस की इस अचानक बढ़ोतरी ने मुश्किले ज्यादा पैदा की है करोना के प्रसार को रोकने के लिए फिर से यूद तस तर पर काम करना आवश्य है साथ इन तमाम चुनावतों के बावजो हमारे पास पहले की अपेक्षा बहतर अनुगों है पहले की अपेक्षा अच्छे संसादन है और अब एक वैक्सिन भी हमारे पास है जन जागीदारी के साथ साथ हमारे परिश्रमी डॉक्टर्स और हेल्थ वर्टर्स हेल्ट केर स्ट्राइब में स्थीति को समानने में बहुत मदद की है और आज भी कर रहे हैं आप सभी में अपने पहले के अनुभाओं का प्रभावी डंग से उप्योग अपेक्षित है अब आप कल्पना कीजिए कि गत्व और जिन दिनों में हमारे हाल क्या थे हमारे पास ट्रेस्टिंग लेप नहीं थे इवन मास्ट कहां से मिलेगा यह भी एक चिंता का पीपी केट नहीं था और उस समय हमारे लिए बचने का एक मात्र साधन बचा था लॉकडाउन ताकि हम व्यवस्ताओं के एकडम से जितना तेजी से बढ़ा सके और वह हमारी स्ट्रेजी काम आई हम व्यवस्ताओं को बना सके सवसाधन खड़े कर पाएं हमारी अपनी क्यापेबिलिटी बढ़ाई दुनिया से जहां से प्राप तो कर सकते कर पाएं और लोकडाउन के समय का हमने उप्योग किया लेकिन आज जो स्टिटी आज जब हमारे पास सब समसाधन है तो हमारा बल और यह हमारे गवर्णन्स की कसोटी है हमारा बल सबसे। हैं जहां पर रात्री कर्फिव का प्रवग हो रहा है वहां मेरा आग्रह है कि उसके लिए शब्द प्रव। हमेशा करे कुरोना करक्पि तब क्योंते हैं कि कौरोना के प्रती है बनी रहा है कुछ लोग ये intellectual debate करते हैं कि क्या Corona रात को याता है हकीकत में दुनिया ने भी रात्री कर्फ्यू के प्रयोग को स्विकार किया है क्योंकि हर व्यक्ति को कर्फ्यू समय होता है तो याद आता है कि हाँ मैं Corona काल में जी रहा और बाकी जीवन व्यवस्ताओं को कम से कम प्रभाव होता है हाँ अच्छा होगा कि हम Corona कर्फ्यू रात को 9 बजे शुरू करें या रात को 10 बजे शुरू करें और सुबे 5-6 बजे तक चलाएं ताकि बाकी व्यवस्ताओं को प्रभाव ज्यादा न हो और इसलिए उसको Corona कर्फ्यू के नाम सही प्रचलिद करें और Corona कर्फ्यू एक प्रकार से लोगों को educate करने के लिए काम आ रहा है तो हमने इसके तरफ ध्यान देने के लेकिन मैंने पहले कहा अब हमारे पास व्यवस्ता इतनी हो चुकी है माइक्रो कंटेन्मेंट जोन उसी पर बल दीजिए आपको अच्छे प्रणाम मिलेंगे हाँ उसमें जड़ा सरकार को थोड़ी मेहनत ज्यादा पड़ती है गवननस को टाइट रखना पड़ता है हर चीज को माइनूटली अबज़र करना पड़ता है लेकिन ये मेहनत रंग लाएगी ये मुझे विश्वास कीजिए दूसरी बात है हमने पिछली बार कोवीड का आंकड़ा दस लाग एक्टिव केसे से सवा लाग तक नीचे लाग कर दिखा दिया था एक जिस रणदीती पर चलते हुए संभव हुआ वो आज भी उतने ही सटिक है और मज़ा देखिए उस समय सफलता हम ही लोग ने पाई थी तब समसादन भी कम थे आज तो समसादन ज़ादा है और अनुभव भी ज़ादा है और इसलिए हम इस पीक को बहुत तेजी से नीचे ला सकते हैं पीक को उपर जाते रोग भी सकते हैं और अनुभव कहता है कि टेस्ट, ट्रेक, ट्रीट, कोविड एप्रोप्रियेट बिहेवियर और कोविड मेनेजमेंट इनी चीजों पर हमें बल देना है और आप देखिए अब एक विशा ऐसा आया है मैं आप सभी मुक्हमंत्रियों से आगर करता हूँ कि आप अपने राज्य की मश्रीज के द्वार ठोड़ा अगर अनालीसिस करें, सर्वे करें और एक सवाल का जवाब हमें मिल सकता है क्या मैं इसको सवाल के रुप में कह रहा हूं होता क्या है कि इन दिनों कोड़ों में ये तोड़ा वेरिफिकेशन का बीशे है लेकिन आप भी उसको राज्य में करवा सकते हैं पहले को प्रोना के समय क्या होता था हलके फुल के सिंटेम्स भी लोग डर जाते थे तो तुरंत एक्षल लेते थे दूसरा इन दिनों बहुत पेशन्ट असिंटेमेटी है और उसके कारण उनको लगता है तो ऐसे ही थोड़ा जुकाम हो गया ऐसा हो गया कभी-कभी तो वह भी ने जन है और परिणाम शुरूप पूरे अब परिवार लपेट जाता है और फिर इंटेनसीटी बढ़ती है तब हमारे ध्यान आता है जो आज परिवार के परिवार जो इसमें लपेट में आ रहे हैं उसका मूल कारण है शुरू वाद एस्सिंटिमेटिक होती है और केरलेस होद् वो भी ध्यान में आ जाएगा तो परिवार में होम कोरोन ट्राइल वगेरे जंग से कर लेगा वो परिवार के साथ जैसे नॉर्मल जीनकी जीता है वो नहीं जीएगा और इसलिए पूरा परिवार जो आज लपेट में आ चाता है उसको बचा सकते हैं और इसलिए हम अभी चर्चा जितनी वैक्सिन की करते हैं उससे जादा चर्चा हमें टेस्टिंग की करने की जरूत है बल टेस्टिंग पर देने की जरूत है और हमने सामने से टेस्टिंग के लिए जाना है उसको तकलीब हो और फिर टेस्टिंग करने के लिए आए और फिर उसको पॉजिटिव नेगेटिव मिल जाए और वो मैं समझता हूं करम हमारे लिए थोड़ा बदलना पड़ेगा हमारे पास वाइरस को कंटेंड करने के लिए एक एहम तरीका है कि हम हुमन होस्ट को कंटेंड करें मैंने पहले भी कहा था यह कोरोना एक ऐसी चीज है कि जब तक आप उसको लेकर क नहीं आओगे घर में नहीं आता है और इसलिए हुमन सोर्स जो है हर एक को हमने जागरूत करना पड़ेगा उसने नियमों का पारण करना होगा यह बहुत आवशक है और निशित तोर पर इसमें टेस्टिंग और ट्रेकिंग की बहुत बड़ी भूमिका है हम टेस्टिंग क कैसे भी करके पांच परसंट के नीचे लाकर के रख जाए और आपको याद होगा शुरू में जब करोना की खबरे आने लगी तो हमारे यहां कॉंप्टिशन हो ले लगी वो राज्य तो निकम्मा है वहां बहुत बढ़ गया फलाना राज्य बहुत अच्छा कर रहा है रा जारण आपको आपका परफॉर्मस बुरा है प्रेशर में मत रहिए आप टेस्टिंग पर बल दिए और वो बात मैं आज भी कह रहा हूं संख्या जादा है इसलिए आप गलत कर रहे हैं यह सोचने के जरूत नहीं है आप टेस्टिंग जादा करते हैं उसके कर आजता तो टेस्टिंग का ही है टेस्टिंग के करना आखड़ा बढ़ा आजाता है आने दीजिए उसके करन कोई राज्य अच्छा है को राज्य बुरा है ऐसा मुल्यांकन का तरीका ठीक नहीं है और इसलिए मेरा आपकर आग रहे हैं किस प्रेसर से बाहर निकल जाएए ट टेस्टिंग को बल दीजिए भले पॉजिटिव के ज़्यादा आते हैं आने दीजिए लेकिन उसी कद हम उपाय कर पाएंगे और हमारी टार्गेट सतर प्रतिशत सेवेंटी परसंट आर्टी पिसिया टेस्ट करने का है कुछ जगह से मेरे पास खबर आई है मैंने वेरिफ पारजिक है ऐसे ही मूँ के आगे ही सेंपल ले लेते हैं ऐसा है बहुत गहरे जाकर के सेंपल लिये बिना रियल रिजट मिलता ही नहीं है अगर आपने उपर उपर से ले लिया मूँ में सवड़ा सा डाल करके तो जो रिजट आएगा तो नेगेटिव ही आने वाला है और इसलिए जब तक सुई को अंदर डाल करके सेंपल नहीं लेते हैं जिन राज्यों में यह हो रहा है इसको रोकने के लिए कोशिज कीजिए बले पोजिटिव केस बढ़े चिंता मत कीजिए लेकिन पोजिटिव केस होगा तो ट्रीटमेंट होगा लेकिन वो नहीं होगा तो बहर में फैलाता रहेगा पूरे परिवार को पूरे मोले को पूरे टैनामेंट को सब को लपट लेगा हमने पिछली मीटिंग में भी इस पर चर्चा की थी कि RT-PCR टेस्ट बढ़ाने की ज़रोत है और फिर मैं कहता हूँ कि प्रापर सेंपली और प्रापर होना चाहिए नहीं कुछ कमी है और ये गवर्ननस के माद्यम से हमनों चेक करना होगा कुछ राज्यों को इसके लिए इनफास्ट्र बढ़ाने की ज़रोत होगी लेकिन इसे जितनी तेजी से करेंगे उतना ही मददकार होगा लेफ्ट में सिफ्ट बनाने की ज़रोत करनी है तो मैं समगत इसे भी किया जाना चाहिए साथ ही मैंने पहज़ेज़ पारण में करा कंटेंडमेंट जोन में टेस्टिंग पर हमें बहुत बल जिस कंटेंडमेंट जोन के बना देहना नहीं चाहिए आप देखें आपको परणाम फटापण मिलना शुरू हो जाएगा शाथियों जहां त हर कॉंटेक को ट्रेक करना, टेश करना और कंटेन करना इनवे बहुत तेजी की ज़रुत है 72 अवर्स में कम से कम 30 कॉंटेक्ट ट्रेसिंग से हमारा टार्गेट कम नहीं होना चाहिए एक वेक्ति का खबर आया तो उसके 30 समंदित लोगों जो भी मिले हैं उसको हमने करना ही पड़ेगा कंटेन्मेंट जोन की भी सिमाएं सपस्ट होनी चाहिए, बेग नहीं होना चाहिए पूरे के मौले के मौले हिलाके के हिलाके ऐसा मत करो अगर दो फ्लैट है, एक इमारत में छे मंजिला है, तो फिर उतनों को ही करो बगल का टावर है, उसको बाद में देखो अधरवाईज क्या होगा, कि हम सब के सब सरल मार यही है, कि महनत कम पढ़ती है, यह कर दो उस दिशा में मत जाईए, आप सब इस दिशा में सक्रिये हैं, बस हमारी सतरता में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, यही मेरा अगर रहेगा, हमें यह सुनिश्चित करना है, कि कोवीड फटिक के चलते, जमीन तक जाते जाते प्रयासों में, सुस्ती किसी भी प्रकार से नहीं आने देनी हैं, कई राज्यों में कॉंटेक्ट ट्रेसिंग को पिरियोडिकली क्रॉस चेक करने के लिए भी टीम्स बना कर काम किया है, इसके अच्छे नतीजे मिले हैं, हम सब को ये भी अनुभव हैं, कि जहां कंटेन्मेंट जोन में हेल्थ मिनिश्ट्री की एसोपिस का, और मैं मानता हूँ यह एसोपी ब वहां बहुत अच्छी सफलता मिल रही है, इसलिए मेरा इस सुझाव जरूर होगा कि इस और विशे ध्यान दिया जाए, सातियों हमने चर्चाव के दोरान अभी मोटरा लीडी रेट पर चिंता जता ही, यह कम से कम रहे, इन पर भी हमें बहुत जोड देना है, और उसका कि वो रूटीन लाइब जीता है, मामुली बिमारी है सा मान लेता है, पुरे परिवार में फैला देता है, और फिर एक सिती बिगरने के बाद अस्पताल तक आता है, फिर टेस्टिंग होता है, और तब चीज़े हमारे हाथ से निकल जाती है, हमारे पास हर कोस्टल में एडमिशन हुआ, मरीज को कौन कौन सी बिमारिया थी, मुरुत्यू के पिछे अन्य क्या फैक्टर्स रहे, ये डाटा जितना कॉम्प्रोएंसिव होगा, हमें उतने ही जीवन बचाने में बहुत आसानी होगी, साथियों, मैं आपकी भी जानकारी में है, कि एम्स दिल्ली, हर मंगलवार और सुकरवार को इस विशह पर वेबिनार आयोजित करते हैं, और देश भर के डॉक्टर्स उनसे जूरते हैं, ये लगातार होते रहना चाहिए, सभी राज्यों के हस्पताल इनसे जूरते रहें, जो नेशनल क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल चल रहा है उनकी जानकारी सब को रहें, ये भी जरूरी है, और ये लगातार कम्मिनिकेशन की ववस्ता है, जो मेडिकल फैकल्टी के लोग हैं, उनको उनीकी भाशा में, उनीको लोग समझाएं, इसका प्रबंध है, इसका लाब लेना चाहिए, इसी तरह, एम्डिलेंसिस, वेंटिल और ऑक्सिजन अवेलेबिटी के भी लगातार समिक्षा आवश्यक है, अभी तक जब इसली बार हम पिक में थे, आज भी देश में उतना ऑक्सिजन का उप्योग नहीं हो रहा है, और इसलिए एक बार एनालिसिस कर ले हैं, चीजों का रिपोर्ट को जड़ा वेरिफाइ कर ले हम, साथियों एक दिन में हम 40 लाख वेक्सिनेशन के आखरे को भी पार कर चुके हैं, वेक्सिनेशन पर कई महत्पण मिंदू इस चर्चा में हमारे सामने आया है, देखें वेक्सिनेशन में भी आपके अधिकारियों को लगाईए, दुनिया भर के समरुद्द से समरु उन्होंने भी वेक्सिनेशन के लिए जो क्राइटरिया ताई किये हैं, भारत उनसे अलग नहीं है, आप जड़ा स्टडी तो कीजिए, आप पड़े लिए के लोग आपके पास है, जड़ा देखें तो सही, और नए वेक्सिन डेवलप्मेंट के लिए जितना भी कोशिस हो रही है, मैक्सिमम् वेक्सिनेशन मेनिफेक्रिन केपिसिटी हैं, उसके लिए भी काम हो रहा है, और वेक्सिन के डवलप्मेंट से लेकर स्टोक और बेस्टेज जैसे जरूरी बिन्दों पर भी चर्चा हुई है, ये बास सही है, आपको मालूम है कि भी इतनी वेक्सिन बन पाती है अब यह अचा तो नहीं है कि इतने बड़े बड़े फैक्टरियां कोई रात और रात लग जाती है जो हमारे पास अवेलेबल है उसके हमें प्राइटराइज करना पड़ेगा किसी एक राज में सारा माल रख करके हमें पढ़ना मिल जाएगा यह सोच ठीक नहीं है हम पूरे देश को खाल करके ही उसको मैनेजमेंट करना पड़ेगा कोविड मैनेजमेंट का एक बहुत बड़ा पार्ट वैक्शिन वेस्टेज यह रोकना भी है सात्यों वैक्शिन को लेकर राज सरकारों की सला, सुझाव और सहमत इन्हें सही देश राफी रण देती बनी है मेरा आप सभी से आगर होगा कि हाई फोकर्ड डिस्ट्रिक्शन जो है उनमें 45 साल के उपर शत्व प्रतिश्द वैक्शिन के लिए लगातार प्यास कीजिए एक बार एक तो हैचिव करके देखिए मैं एक सुझाव देता हूँ क्योंकि ये कभी-कभी बातारों बदलने के लिए चीज़े बहुत काम आती है 11 अप्रिल जोतिवा फुले जी की जन में जैनती है और 14 अप्रिल बाबा साब आपमेरकर जी की जन में जैनती है क्या हम 11 अप्रिल से 14 अप्रिल पूरे अपने राज में टीका उत्सव मना सकते हैं एक पुरा वातावन क्रिएट कर सकते हैं टीका उत्सव का एक विशेस अभियान चलाकर हम जादा से जादा एलिजिबल लोगों को वैक्सिनेट करें जीरो वेस्टेज ताय करें हम के इन चार दिन जो है उत्सव में जीरो वेस्टेज होगा वो भी हमारी वेक्सिनेशन थेट को बढ़ा जेगा हमारी वेक्सिनेशन के एक सब्सक्राइश का अल्टिमेटम अल्टिमम अप्टिमम यूतिलाईजेशन यह हम लोग करें और इसके लिए हमें यदि vaccination केंदरों के संग्या बढ़ानी है तो उसको भी बढ़ाएं पहले एक बार देखें कि हम 11 से 14 एपरिल किस प्रकार से चीजों को मोबलेज कर सकते हैं एक achievement का satisfaction मिलेगा बातार बदलने में बहुत काम आएगा और मैं बार सरकार को भी मैंने कहा हुआ है कि जितनी मात्रा में हम vaccination पहुचा सकते हैं पहुचाने का प्रयास करें हमारा प्रयास यही होना चाहिए इस ट्रिकाउट सो में हम जादा से जादा लोगों को vaccinate करें और वो भी eligible work को मैं देश के युगाओं से भी आगर करूँगा कि आप अपने आसपास के भी 45 साल के उपर के जो लोग हैं उनको vaccine लगाने के लिए बदद करिए मेरी नवजवानों से विशेस अपील है आप हिल्दी हैं सामर्थवान हैं आप बहुत कुछ कर सकते हैं कोरोना के जो SOPs हैं जो प्रोटोकॉल से डिस्टन्स मेंटेन करने वाली बात हैं मास पहनने वाली बात हैं अगर मेरा देश का नवजवान इसको लीड करेगा तो कोरोना की कोई ताकत नहीं है को मेरे नवजवान तक पहुँच जाए हम पहले इस प्रिकोशन को नवजवानों पर बलते हैं नवजवानों को वैक्षिन के लिए जितना हम मजबूर करना चाहते हैं उससे ज़्यादा उसको प्रोटोकॉल के लिए प्रेडित करें अगर हमारा नवजवान इसको बिड़ा उठा लेगा खुद भी प्रोटोकॉल का प्लान करेगा और उसे भी करवाएगा तो आप देखिए वो ही स्थिती जैसे हम एक बार पिक पर जा करके नीचे आये थे दुबारा हम आ सकते हैं इस विश्वास के साथ हम आगे चालसा से सरकार ने एक डिजिटल विवस्ता बनी आई है जिससे लोगों को वैक्सीन में मदद मिल रही है और बहुत अच्छा अनुभव सब लोग लिखते भी है कि मिझे बहुत अच्छा अनुभवरा लेकिन इस डिजिटल विवस्ता से जूडने में जैसे भी परिशानी आ रही है जैसे गरीब परिवार हैं उनके लिए टेक्नलोजी का समद नहीं है मैं नौजवानों से कहूँगा ऐसे परिवारों को मदद करने के लिए आप आगे आई है हमारे NCC हो हमारे NSS हो यह हमारे राज्य के जो सरकार की विवस्ता हैं उनको हम काम में लगाएं ताकि लोगों को थोड़ी मदद मिले हमने इसकी चिंता करनी चाहिए शेहरों में एक बहुत बड़ा वर्ग है जो गरीब है, बुजूर्ग है, जुगी जो अपनी में रहता है उन तक यह बाते पोच्चाएं उनको हम वैक्सिनेशन के लिए ले जाएं यह हमारे वालेंटियर्स को सिविल सोसाइटी को हमारे नव जवानों को हमारी सरकारे मोबिलाइज करें और उन्हें प्रात्विक्ता के आधार पर हम वैक्सिन लगवाना अगर हमारा प्रयास रहेगा तो हमें एक पुन्य का काम का संतोष मिलेगा और हमें उनकी चिंता जरूर करनी चाहिए वैक्सिनेशन के साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि वैक्सिन लगवाने के बाद भी लापरवाई हमें लोगों को ये बार बार पताना होगा कि वैक्सिन लगने के बाद भी मास्क जो प्रोटोकॉल्स है उसका पालन और अनिवारी है इंडिविजन लेवल पर लोगों में मास्क और साथानी को लेकर जो लापरवाई आई है उसके लिए फिर से जागरुकता जरूरी है जागरुकता के इस अभ्यान में हमें एक बार फिर समाज के प्रभावी वेक्तियों सामाजिक संगठनों सेलिब्रिटीज, ओपिनियन मेकर्स अपने साथ जोड़ना होगा और इसके लिए मेरा आगरह है कि गवर्नर नाम की जो अपने हैं इंस्टिटूट है उसका भी भरपुरूपियों किया जाए क्या गवर्नर साथ के नेतरुत्व में मुख्यमंत्री जी के महारदर्शन में अल पार्टी मीटिंग राज्य तो समसे पहले कर ले राज्य अल पार्टी मीटिंग करें और अल पार्टी मीटिंग करके एक्शनेबल पॉइंट तय करें फिर मेरा आगरह है कि गवर्नर साथ और मुख्यमंत्री मिल करके चितने भी इलेक्टेड लोग हैं, उनका वर्चुल वेबिनार करें, पहले अर्बन बॉडिज का करें, फिर रूरल बॉडिज का करें, जितने लोग चुन करके आए हैं, उनसे करें, और उनके सामने सभी आपके एसेमली में जो जीत करके लोग आए हैं, उसके जो फ्लोर लीडर हैं, सब सम्मोधिन करें, तो एक पॉजिटिव मेसेज अपने आप शुरू हो जाएगा, कि इसमें राजलिती नहीं करनी हैं, सबने मिल करके करना है, तो मैं समझता हूँ एक तो यह प्रयास करना जाए, दू करके समीट हो जाएं, और बाकी लोगों को वर्चूल जोड़ा जाएं, जो सिविल सुसाइटी के लोग हैं, एकाज समीट उनका कर लिया जाएं, जो सेलिब्रिटिज हैं, लेखं हैं, कलाकार हैं, खेलाडी हैं, उनको एक बार कर लिया जाएं, मैं समझता हूँ कि यह गव सब्सक्राइट परमळिजिये, हमारा क्या हुआ हैं? हम एकड़ टेश निग भूल करके वwww vaccine पर चले गई, vaccine जैसे जैसे पोड़ाइब रोड़क होगी, जैसे जैसे पौहँचे हैंद पहुचे जूचे हैं, हमने लड़ई जीती थी मिना वैक्सीन को, वैक्सीन आएगी औ अगर हम जिस तरीके से लड़ाई को जीत सकते हैं और जैसा मैंने कहा पूरे फरीवार फैले लेपर्ट में आ रहे हैं उसका मूल कारण जो मुझे नजर आता है फिर भी आप लोग इसको वेरिफाई कीजिए मैं क्लेम नहीं करना हूँ किसी चीज का मैं सिरफ अपना अगर ज सिर्मटेमैटिक कारणों से शुरू में परिवार में ये फैल जाता है फिर अचानक परिवार में जो पहले से बिमार वेक्ति हैं या कुछ कर्षेने वाला है उओ एक69र में आ जाता है फिर पुरा परिवार संकत वाय जाता है और इसलिए मेरा आग्रह है प्रो एक्टिवली हमने टेस्टिंग पर बल देना होगा हमारे पास वेवस्ता है हिंदुस्तान के हर जिले में लेब बन चुकी है एक लेब से शुरू किया था हमने आज हर जिले में लेब पहुंच गई है और हम इस चीज़ को बल उना दे तो कैसे होगा। इसलिए मेरा आग्रह है जहां तक राजनीति करना नकरने का थवाल है मैं तो डेवन से देख रहा हूं भाती-भाती के बहाती कि बायानों को जेङ रहा हूं लेकिन मैं कभी मुह खोलता नहीं हैं क्योंकि मैं मानता हूं यह रिभनी के नोकों की से नहीं रहे हैं, उनके लिए मुझे कुछ कहना नहीं है, लेकिन हम सभी मुख्यमंत्री अपने राज्य के सभी दलों को बुला करके, सभी प्रकार के लोगों को साथ रख करके, अपने राज्य में स्थिति को बदलने के लिए आगे आएंगे, मुझे पक्का विश्वास हैं, इस संकट को भी हम देखते ही देखते पार करके निकल जाएंगे, फिर एक बार मेरा यही मंत्र है, दवाई भी और कड़ाई भी, ये इस विशे में कोई कॉम्प्रमाइज मत कीजिए जी, मैंने पिछली बार भी कहा था, कि आपको जुकाम की दवा ले ली और बार बारी सा आप कहीं मैं छाते का उप्योग नहीं करूँगा, ये नहीं चल सकता है, आपको अगर जुकाम हुआ है, दवाई ली है, ठीक हुए है, तो भी अगर बारी सा रहे हैं, तो आपको छाता रखना ही पड़ेगा, रेन कोट पहना ही पड़ेगा, वैसा ही ये कोरोना एक ऐसी ब आपका विश्वास है, और मेरा आप पर भरोसा है, आप अगर इनिशेटर लेंगे, चिंता करेंगे, और फोकस टेस्टिंग पर कीजिए, वैक्सिनेशन की व्यवस्ता एक लंबे कालखन के लिए है, जो निरंतर चलानी होगी, वो चलाते रहेंगे, आज बल्थ हम इस पर हैं, और जो एक टिका उत्सव, एक ब्रेक्ट्रू करने के लिए ताय किया है, उस टिका उत्सव पर हम एक नई सफलता प्राप्त करें, एक नया विश्वात परदा करने के लिए, एक छोटा सा अवसर काम आ सकता है, मैं फिर एक बार आपके सुझावों की प्रतिक्षा बहुत बहुत धन्यवाद